आज हम प्री ancient असम के राजा भीष्मक और बाण राजा के बारे में MCQ format में चर्चा करेंगे, साथ ही कुछ अननोन माइथोलॉजिकल फैक्ट्स भी सिंपल लैंग्वेज में जानने की कोशिश करेंगे। ये ancient Assam history का सेकंड क्लास है। पहले क्लास में हमने कामाख्या मंदिर की उत्पत्ति से लेकर मायरंग राजा, राजा नरकासुर के बारे में डिटेल से जानने की कोशिश की थी। अगर आप इसे नहीं देखे तो इस video के अंत में इसका लिंक मैं दे दूंगा, आप इसे देख लीजिए। हाय, मैं हूं सुप्रियो और आप देख रहे हैं Study to Crack 247। अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बेस्ट ई बुक चाहिए तो नीचे दिए Study to Crack 247 online store के लिंक पर क्लिक कीजिए, जहां आपको इंग्लिश, हिंदी, असमीज और बंगाली लैंग्वेज में स्टडी मटेरियल्स मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। आज का पहला क्वेश्चन, who was Raja Bhishmak? Raja Bhishmak कौन थे? इसका ऑप्शन है A king of Kundila, B minister of Vidarbha, C king of Pragjyotisha या डी मिनिस्टर्स ऑफ प्रागज्योतिषा। इसका सही आंसर है B Raja Bhishmak was king of Vidarbha और कुंडिला ऑफ ancient Assam. चलिए जानते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट बातें। कुंडिना विदर्भा या कुंडिला की राजधानी थी। कुंडिल नगरी असम के सदिया पर था। अरुणाचल प्रदेश के भीष्मक नगर के पास की पहाड़ियों से निकलकर कुंडिल नदी मुख्य रूप से दक्षिण की ओर बहती है और सदिया घाट के पास लोहित नदी से मिलती है। Who was Rukmini's eldest brother? Rukmini का सबसे बड़ा भाई कौन था? इसका ऑप्शन है ए रुखु, बी रुक्मी, सी राखू या डी रुखाल। इसका सही आंसर है बी रुक्मी, जो रुक्मिणी का बड़ा भाई और कंस का दोस्त था। कहा जाता है कि भगवान श्री कृष्ण रुक्मिणी के साथ शादी करने के लिए उत्सुक थे, लेकिन रुक्मिणी के पिता ने उन्हें शिशुपाल के साथ शादी देने की व्यवस्था की थी। तब श्री कृष्ण आकर राजा भीष्मका और शिशुपाल के साथ युद्ध किया और उन्हें हरा दिया। साथ ही रुक्मिणी को अपहरण करके उनके साथ शादी कर ली। यह रुक्मिणी हरण नाम से प्रचलित है। Next, Shri Krishna after kidnapping Rukmini married a place in Gujarat, name that place. Shri Krishna ने रुक्मिणी को अपहरण करने के बाद गुजरात के एक जगह पर शादी कर ली। उस जगह का नाम बताइए। इसका ऑप्शन है A Madhavpur, B Kanwa, C Madhupur या डी वागाई। इसका सही आंसर है A Madhavpur. Which place of Assam is also known as city of blood? Assam के किस स्थान को खून की नगरी के नाम से भी जाना जाता है? इसका ऑप्शन है A Dhubri, B Sonapur, C Tezpur या डी कामपुर। इसका सही आंसर है C Tezpur. Who was Banraja in pre ancient Assam? पूर्व प्राचीन आसाम के बानराजा कौन थे? बानराजा सोनितपुर के राजा बाली के सबसे बड़े पुत्र थे। प्राचीन आसाम में भगवत और विष्णु पुराण में बान राजा की कहानी बताते हैं।
Banraja had many son and one daughter name her. Banraja के कई बेटे और एक बेटी थे, उनका नाम क्या रखा था? इसका ऑप्शन है A Uma, B Usha, C Urmila या डी माया। इसका सही आंसर है बी उषा। चलिए जानते हैं इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट बातें। चित्रलेखा उषा के मित्र थे। एक किंवदंती थी कि श्री कृष्ण के पोते अनिरुद्ध ने गंधर्व समारोह के अनुसार उषा से विवाह किया, जो बाणराजा को मंजूर ना था। जब उन्होंने अनिरुद्ध को पकड़ लिया तब श्री कृष्ण अनिरुद्ध को बचाने आए। बाणराजा के साथ श्री कृष्ण की घमासान युद्ध हुआ। बाणराजा महादेव शिव के परम भक्त थे। भक्त को बचाने महादेव शिव स्वयं आए और श्री कृष्ण जो भगवान विष्णु के अवतार है उनके साथ युद्ध करने लगे। इसे हरिहर युद्ध नाम से असम तथा भारत के पौराणिक कहानियों में उल्लेख है। हरि मतलब भगवान कृष्ण और हर मतलब महादेव शिव। असमिया कहानियों में रुक्मिणी हरण और कुमार हरण की कथा पाया जाता है। Banraja fort was located at which place? Banraja किला किस स्थान पर स्थित था? इसका ऑप्शन है A Dhubri, B Sonapur, C Tezpur या डी कामपुर। इसका सही आंसर है C Tezpur. Who was build Mahabhairab temple? Mahabhairab मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? इसका ऑप्शन है A Banabhatta, B Bhaskar Varman, C Chilarai या डी बाणराजा। इसका सही आंसर है डी महाभैरव मंदिर तेजपुर के बाणराजा द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट, who was Bhaluk? Bhaluk कौन थे? इसका ऑप्शन है ए बाणराजा के पोते, बी बाणराजा के पुत्र, सी बाणभट्ट के पोते या डी बाणभट्ट के पुत्र। इसका सही आंसर है ए बाणराजा के पोते। भालुकपोंग में उनकी राजधानी था। Who ruled in Kamrup at the beginning of Saka era, that is in the first century AD? Saka युग की शुरुआत में यानी पहली ईस्वी में कामरूप में किसने शासन किया था? इसका ऑप्शन है A Deveshwar, B Dharmeshwar, C Devgiri या डी देवदत्त। इसका सही आंसर है ए अकॉर्डिंग टू योगिनी तंत्र देवेश्वर एक शूद्र किंग, उसने राजत्व किया था। Next, during whose period Buddhism was first spreading in India? किसके काल में भारत में बौद्ध धर्म की तेजी से प्रसार हो रहा था? इसका ऑप्शन है A Banabhatta, B Pushyavarman, C Deveshwar या डी धर्मेश्वर। इसका सही आंसर है C Deveshwar. During the time of Shudra king Deveshwar, which Kshatriya king used to rule Kamrup? Shudra राजा देवेश्वर के समय कामरूप पर किस क्षत्रिय राजा का शासन था? इसका ऑप्शन है A Rampal, B Dharmpal, C Vanamala या डी जयमाला। इसका सही आंसर है बी धर्मपाला, जो एक क्षत्रिय राजा थे।
In ancient Swarnapith of Kamrup a king rule in Pratapgarh, name him. Kamrup के प्राचीन स्वर्णपीठ के प्रतापगढ़ में एक राजा का शासन था, उसका नाम बताइए। इसका ऑप्शन है A Narakasura, B Nagshankar, C Banraja या डी भीष्मका राजा। इसका सही आंसर है बी नागशंकर या Nagshankh. According to Yoginitantra, ancient Kamrup kingdom had four main division, name them. Yoginitantra के अनुसार प्राचीन कामरूप साम्राज्य के चार मुख्य विभाग थे, उनके नाम बताइए। इसका आंसर है A Ratnapeeth, B Kampeeth, C Swarnapeeth, D Somarpeeth. According to Muslim historian Farishta, before the Barman dynasty, Kamrup was ruled by a very powerful king. His name was. एक मुस्लिम ऐतिहासिककार फरिश्ता के अनुसार बर्मन वंश के पहले कामरूप पर एक बहुत शक्तिशाली राजा का शासन था, उनका नाम बताइए। इसका ऑप्शन है A Indrapala, B Vidyapadeva, C Shankal या डी ब्रह्मपाला। इसका सही आंसर है सी शंकल या Shankaldeep. Next, who founded the city of Gaur और लखनवती? गौर या लखनवती शहर की स्थापना किसने की? इसका ऑप्शन है A Indrapala, B Vidyadeva, C Shankal या डी ब्रह्मपाला। इसका सही आंसर है सी शंकल या Shankaldeep. Who defeated Kedar Brahman, a powerful king of northern India? उत्तर भारत के एक शक्तिशाली राजा केदार ब्राह्मण को किसने हराया था? इसका ऑप्शन है ए बानराजा, बी विद्यादेवा, सी शंकल या डी ब्रह्मपाला। इसका सही आंसर है शंकल या Shankaldev. Who defeated Shankal? Shankal को किसने हराया? इसका ऑप्शन है A Afrasiab, B Nagashankar, C Dharmpal या डी भल्लुंग। इसका सही आंसर है ए अफरासियाब। आज का क्लास मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। बाकी के क्लास आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको वीडियो मिल सके। उम्मीद है आप इस वीडियो को शेयर करके दूसरों को सीखने का मौका देंगे। Thanks for watching.